प्रिय साथियों, मैं एक नई कहानी शादी में जाना लेकर आई हूँ। कहानी का टाइटल है शादी में जाना। पूर्णिमा को अपने पीहर में भतीजी की शादी में जाने की उमंग अत्यधिक रही। उसके पति शशिधर को तो जैसे जैसे शादी पास आ रही वैसे वैसे अजीब सा लग रहा। पूर्णिमा कोरोना काल में भी दिन में कम से कम पाँच बार पीहर जाने की बात कर देती। शशिधर इस संकट काल में घर से बाहर नहीं निकलना चाहता, क्योंकि प्रशासनिक और मानसिक दोनों तरह से कोरोना काल में बाहर जाना दुविधापूर्ण था। बहुत समझाने पर भी पूर्णिमा अपना राग आलापती रहती, शादी में जाना, शादी में जाना है। पूर्णिमा जब से शादी में गई तब से शशिधर घर में अकेले रह गए। कोई काम भी नहीं जो अपनी व्यस्तता दिखाए। हालाँकि घर पर ही रहते, स्वयं को उन्होंने पूर्ण रूप से आइसोलेट कर रखा, फिर भी उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें कोरोना ने कैसे अपना शिकार बनाया। कोरोना वायरस से कैसे ग्रस्त हो गए, वे कोरोना पॉजिटिव कैसे आ गए। पिछली दिनचर्या पर मनन चिंतन किया, प्रत्येक दिन सुबह से शाम तक क्या क्या किया, किस किस के संपर्क में आए, यह सब खंगाला टटोला, देखा, संभाला, तब भी पता नहीं चला कि वह कोरोना पॉजिटिव कैसे हुए। पूर्णिमा शादी में पूरा मनोरंजन कर रही थी, मन चहक रहा था, साथ ही समय समय पर शशिधर से बातचीत भी कर रही। फेसबुक पर दोनों अपने क्रियाकलापों के फोटो भी शेयर कर रहे थे। शशिधर पत्नी के न होने के कारण जोमेटो से खाना ऑनलाइन मंगवा कर खा रहे थे। उन्हें भूख लगती तब ऑनलाइन ऑर्डर करते और अत्यधिक भूख बढ़ जाने पर भी खाना नहीं आता था। जब खाना उनके सामने होता तो शशिधर खाने को देखते ही खाने पर टूट पड़ते, खाने बैठ जाते। शौक इतना कि इस प्रक्रिया का वीडियो भी समय पर बनाकर बीवी को शेयर करना नहीं भूलते, ताकि बीवी शादी के माहौल में भी थोड़ा तो दुखी हो कि मैं भी अच्छा स्वादिष्ट भोजन कर रहा हूँ। कपड़े धोने कपड़े धोने, झाड़ू पोछा करने के लिए रोजाना मेहरी घर आ रही थी। वह काम तो करती ही थी, साथ में नाश्ता बनाकर खा और खिलाकर भी जाती थी। अकेले होते हुए भी अच्छे से दिन गुजर रहे थे। कपड़े बाहर से प्रेस होकर आ रहे थे, परंतु महाशय शशिधर अपनी समझ में पूरे आइसोलेट थे।
उन्हें ध्यान था कि वे घर पर ही हैं, बाहर कहीं किसी बड़े समूह का हिस्सा नहीं बने हैं। पत्नी पूर्णिमा को अवश्य ही कोरोना होगा, क्योंकि वह तो शादी में गई है। अत्यधिक सावचेत रहते हुए भी उसकी दूरी किसी की तो नज़दीकी बनेगी ही। मुझे उसके आने पर उससे कुछ समय के लिए दूर ही रहना पड़ेगा। शशिधर क्या सोच रहा और उसके साथ क्या हो गया? ईश्वर बड़ा करामाती है। बड़े बड़े चमत्कार प्रकृति में देखने को मिले हैं। उल्टा कैसे हुआ? शशिधर को घर में रहते हुए इतना बुखार और कोरोना पॉजिटिव आना कैसे संभव था यह? है पूर्णिमा शशिधर की फेसबुक और मोबाइल देखते हुए लिस्ट बना रही थी कि शशिधर किस किस के संपर्क में आए थे। पता चला पोस्टमैन के साथ बैठकर साहब चाय पी रहे हैं। गली के बच्चों के साथ ऐसे बतिया रहे हैं जैसे उनके बच्चे हों। खेल की आगे की प्लानिंग चल रही है जिसे आज ही उन्हें पूरा करना है। पानी की लाइन भी इसी दौरान खराब होनी थी, उसे आपने ही ठीक कराना था। अब किस किस पर शक करे कि शशिधर को किसने कोरोना पॉजिटिव किया। मास्क तो कहीं भी नज़र नहीं आया, सबने बिना मास्क के ही बातें की। और तो और दो गज की दूरी क्या होती है यह भी किसी के ध्यान में न आया। शशिधर को पूर्णिमा ने पूरी एहतियात से नींबू पानी पिलाया, दवाइयाँ दी, डॉक्टरी सलाह ली, स्वयं भी सुरक्षित रहीं और शशिधर को भी समस्या से बाहर निकाल लिया। पूर्णिमा तब तक चैन से न सोई जब तक कि शशिधर को दोबारा कोरोना टेस्ट कराने पर नेगेटिव न आया। जैसी मनसा वैसी दशा, जैसी सोच वैसा हो। शशिधर को कोरोना हो गया, परंतु पूर्णिमा पूरी तरह से सुरक्षित थी। कोविड नाइन्टीन के कोरोना नेगेटिव, शशिधर को कोरोना नेगेटिव आने पर पूर्णिमा को अत्यधिक खुशी हुई। तत्पश्चात कुछ दिन रुक कर एक दिन पूर्णिमा ने पूछा, शशि जरा बताओ ना, मैं शादी में जाकर भी कोरोनाग्रस्त न हुई और आप घर में रहकर भी कोरोनाग्रस्त क्यों, कैसे और कब हो गए? सही तो यही है कि शादी में जाना आपको रास नहीं आया। आप मुझे मना कर देते, मैं न जाती, पर आपने तो एक बार भी ना नहीं कहा। मन की बात कहने पर ही पता चलती है। जीवन सभी का अपना अपना है, पीड़ा तो रोगी को ही भोगनी पड़ती है। कोरोना पॉजिटिव होने पर आपने कितना दर्द सहा। मैं इतने सारे लोगों के बीच रह कर भी आइसोलेट रही और आप घर में अकेले रह कर भी आइसोलेट नहीं रह पाए। परिस्थितियाँ सभी आपने अपने स्वयं के हाथ में है। हम आइसोलेट रह भी सकते हैं और नहीं भी। शादी में रह जाकर इतने लोगों के बीच होकर भी मैं आइसोलेट थी। मैं कोरोना पॉजिटिव नहीं हुई और आप घर में रहकर भी आइसोलेट नहीं रह पाए और आप कोरोना पॉजिटिव हो गए। शादी में जाना मेरे लिए सुखद रहा, पर घर में रहकर भी आप कितनी दुखदपूर्ण व्यवस्था में रहे। शादी में तो जाना है, शादी में जाना।